नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जय श्री राम, राधे राधे। आज क्लास सिक्स एनसीईआरटी भूगोल जो है वो पूर्ण हो जाएगा आपको। क्लास सिक्स टू टेन हमने भूगोल के वन लाइनर क्वेश्चन का एक लंबा जो सेशन था उसको आज कंप्लीट हम कर लेंगे। एक एक क्वेश्चन, एक एक चैप्टर और एक एक दिन करके हमने जो है वो हिस्ट्री और ज्योग्राफी एनसीईआरटी का कंप्लीट कर दिया है, हमारा राजस्थान कंप्लीट कर दिया है। और इतना ये जो डाटा है वो रीट के पेपर में पात्रता प्राप्त करने में काफी आपके लिए मददगार साबित होगा। आज भूगोल कंप्लीट हो जाएगी और कल आपको भूगोल का जो है वो कंप्लीट प्रिंट वाला पीडीएफ फाइल अपलोड कर दिया जाएगा, जिसको आप हमारे टेलीग्राम परिवार से ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल से जो डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद एक और पड़ाव है जिसमें हम क्लास सिक्स टू टेन पॉलिटी का जो पार्ट है उसको भी कवर करेंगे। उसकी क्लासें कल से शुरू कर देंगे हम। कल रात को नौ से दस बजे जो क्लास होगी वो आपकी किसकी होगी? पॉलिटी के वन लाइनर क्वेश्चन की होगी। इसके अंदर ज्योग्राफी के अंदर और हिस्ट्री के अंदर, हिस्ट्री हमने सिक्स सेवन एट की की है क्योंकि नाइन्थ और टेंथ के अंदर जो हिस्ट्री है वो वर्ल्ड हिस्ट्री है और वर्ल्ड हिस्ट्री जो है वो हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। हिस्ट्री जो किया है वो सिक्स सेवन और एट यानी तीन क्लास का किया है, जबकि ज्योग्राफी जो हमने की है वो सिक्स टू टेन कंप्लीट की है, कुछ भी नहीं छोड़ा है। इसी प्रकार पॉलिटी जो शुरू करेंगे हम कल से, उसमें हम प्रयास ये करेंगे कि ऐसे सारे टॉपिक जो ग्रेड सेकंड में है और रीट में है, दोनों सिलेबस के आधार पर जितने टॉपिक हमारे सिलेबस में हैं वो वो सारे टॉपिक आपको मैं वन लाइनर क्वेश्चन के रूप में कल से शुरू कर दूंगा, सिक्स टू टेन पॉलिटी। साथ साथ ही आपकी प्रैक्टिस क्लास चली रही है, मनोविज्ञान की क्लास सुबह नौ बजे से दस बजे हो रही है, टीचिंग मेथड की हो रही है। इसके अलावा और भी प्रैक्टिस की क्लासें कल से जो है हम शुरू कर रहे हैं आपके लिए। तो आशा करता हूं कि ये सारा जो डाटा है, जो हम सारी मेहनत कर रहे हैं, रात दिन लगे हुए हैं, आप भी लगे हुआ हूं, मुझे भी जितना समय मिलता है मैं भी लगा हुआ हूं, और हमारा जो लक्ष्य है वो है अच्छे नंबर से रीट की पात्रता प्राप्त करना और फिर मुख्य पेपर को पास करके।
ग्रेड थर्ड अध्यापक के रूप में अपने आप को स्थापित करना। तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के प्रयास में ये एक और कदम है। अगर आपको ये डाटा अच्छा लग रहा है, अच्छा लगे या ना लगे ये तो एक अलग मैटर है, बट इतना जरूर मान के चलिएगा कि जो भी आप यहां पर पढ़ेंगे वो सारा का सारा पढ़ा हुआ आपके जीवन में जब भी आप किसी भी exam में जाएंगे, आप चाहे इंडिया का, आप चाहे rajasthan का, कोई भी किसी भी तरीके का कंपटीशन पेपर देंगे तो आपको ये जो डाटा है याद आएगा, इतना जरूर रखना याद। और आपके सफलता के अंदर मैं ये नहीं कहता कि 100 का 100% काम आएगा, लेकिन काम आएगा, चाहे वो 10% आए, चाहे 20% आए, चाहे 50% आए। तो पेपर होने के बाद पता चलेगा कि हम कितने सफल हुए अपने लक्ष्य में। लेकिन जो अनुभव है 2021 का, उस अनुभव के आधार पर हम बिल्कुल सही ट्रैक पर हैं और हमें इससे बेहतरीन बेनिफिट मिलेगा। तो आप सब लोग जो है वो जितना ज्यादा हो सके, जितनी ज्यादा बार आप रिवाइज कर सकते हैं इस 15-20 दिन के समय में, इनको रिवाइज करिए। केवल प्रिंट निकाल के रख मत दीजिएगा। आपके आस पड़ोस में कोई भी ऐसा बच्चा है जो इन exam की तैयारी कर रहा है या rajasthan के कोई भी exam की तैयारी कर रहा है, आपके अड़ोस पड़ोस में कोई भी ऐसा गरीब बच्चा, तो आप उसकी सहायता के लिए उसको भी ये डाटा जो है दे सकते हैं। हम किसी से किसी भी प्रकार का शुल्क, किसी भी प्रकार का मूल्य, किसी भी प्रकार की फीस जो है वो नहीं ले रहे हैं। तो आपसे निवेदन है कि आप उनको या तो पीडीएफ दे दीजिए या आप अपने डाटा उनको दे दीजिएगा और उनको कहिएगा कि आप भी फोटोकॉपी करवा लीजिएगा। टारगेट यही है, जितने ज्यादा बच्चों तक पहुंच सके, जितने ज्यादा बच्चों को बेनिफिट हो सके उतना हो, क्योंकि ये उद्देश्य ही यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों की सहायता हो पाए। तो ये आपसे छोटा सा निवेदन रहेगा। तो चलिए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। कैसे हैं आप सभी? देखिए, भूगोल के अंदर ये आज लास्ट सेशन है, क्लास टेंथ पूरी हो जाएगी, इलेवेंथ ट्वेल्थ हम नहीं करेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन अपने पूरे हो जाएंगे आज। तो चलिए देखते हैं, आज लास्ट के दो चैप्टर बचे हुए हैं, उनको पूरा करते हैं, सिक्स्थ और सेवन्थ को। अगर आप हमारे इस परिवार के सदस्य नहीं बने हैं तो परिवार के सदस्य जरूर बने आप, ताकि आप जो है वो इस परिवार में आने वाली जितनी भी क्लासें हैं उन सबको जो है वो बेहतर तरीके से देख पाए। और प्रत्येक सेशन की पीडीएफ फाइल प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना है, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना है। जब तक आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक नहीं करेंगे तब तक आपको पीडीएफ जो है वो नहीं मिल पाएगी, ठीक है।
एंड इसके बाद आप टेलीग्राम को जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से इन सारी क्लासेस की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। और हमने हर exam के लिए और हर बुक को, जैसे क्लास सिक्स की बुक है तो उसके लिए एक पूरा का पूरा कंप्लीट एक वीडियो बना रखा है। इसके अलावा ज्योग्राफी का अलग कंप्लीट वीडियो मिलेगा सिक्स टू टेन का, NCERT six to ten, six to eight history का अलग है, हमारा राजस्थान का अलग है। हमने सबके लिए अलग अलग playlist बना रखी है। तो जितना देर आप आंखों से पढ़ सकते हो, यानी अपने सामने पुस्तक रख के पढ़ सकते हो, उतने टाइम तो वैसे पढ़िए। जब आपको लगे कि आपको नींद आने लगी है, आपको अब सोने का समय हो गया है लेकिन आपको नींद नहीं आ रही है सोने का समय होने के बाद भी, तो 10 15 20 मिनट आधे घंटे जब तक आपको नींद नहीं आती है तो आप, हालांकि मेरी इतनी अच्छी आवाज़ तो नहीं है लेकिन फिर भी आप जो है वो वीडियो को चलाकर अपने बेड के पास छोड़ सकते हैं और उससे जो सुनाई देगा आपको क्वेश्चन, उनको आप जो है वो सुन सकते हैं। ठीक है, तो अपने समय को हर तरीके से सदुपयोग करते हुए आप जो है ज्यादा से ज्यादा बार इनका जो है रिवीजन करने का प्रयास जो है वो कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं आज के सेशन की शुरुआत। चैप्टर नंबर सिक्स आपके सामने है, विनिर्माण उद्योग। डायरेक्ट ये टॉपिक नहीं है, लेकिन जब उद्योग पढ़ेंगे तो हमें विनिर्माण उद्योग भी पढ़ने पड़ेंगे। तो देखिए कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। एल्युमिनियम किससे निर्मित होता है, यानी एल्युमिनियम का निर्माण किससे होता है? एल्युमिनियम के लिए कच्चा माल है बॉक्साइट। ठीक है, REET level first, REET level second, grade second में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस उद्योग को आर्थिक विकास की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है? तो विनिर्माण उद्योग को आर्थिक विकास का रीढ़ कहा जाता है। विनिर्माण उद्योग का सकल घरेलू उत्पाद में कितना प्रतिशत योगदान है? तो विनिर्माण उद्योग का चौदह प्रतिशत जो है वो योगदान रहा है सकल घरेलू उत्पादन में, यानी भारत में जितना भी सकल घरेलू उत्पादन होता है उसमें चौदह प्रतिशत जो है वो किसका योगदान रहता है? विनिर्माण उद्योग का जो है वो रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विनिर्माण उद्योग के विकास के लिए कौन सी संस्था की स्थापना की गई थी? तो राष्ट्रीय विनिर्माण प्रतिस्पर्धा परिषद एनएमसीसी की स्थापना जो है वो की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कच्चे माल की स्रोत के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में, यानी कच्चे माल के स्रोत के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में बांट सकते हैं? दो भागों में। पहला तो है कृषि आधारित उद्योग होता है और दूसरा होता है खनिज आधारित उद्योग। एक तो कृषि से उत्पन्न होने वाला अनाज, उसके लिए क्या होता है? कच्चा माल होता है, और दूसरा होता है जो विनिर्माण हो तो उद्योग होता है वो होता है खनिज पर आधारित विनिर्माण उद्योग। आदित्य शाश्वत कह रहे हैं हिस्ट्री कंप्लीट नहीं हुई है। क्या कंप्लीट नहीं हुआ है हिस्ट्री? आप आप देखिए सिलेबस देखें और सिलेबस के आधार पर जो मैंने आपको करवाया है वो देखें। क्लास सिक्स सेवन एट ये तीन ही बुक है हिस्ट्री की जो कि हमारे रीट के अंदर काम आएगी। नाइन्थ और टेंथ में वर्ल्ड का हिस्ट्री है और वर्ल्ड का हिस्ट्री हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भूमिका के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के हो सकते हैं? भूमिका के आधार पर भी दो प्रकार के उद्योग होते हैं, आधारभूत उद्योग और उपभोक्ता उद्योग। आधारभूत उद्योग कौन से होते हैं? आधारभूत उद्योग कौन से होते हैं? जिनके उत्पाद या कच्चे माल पर दूसरे उद्योग निर्भर हो, आधारभूत उद्योग कहलाते हैं। आधारभूत उद्योग क्या होते हैं? जिनसे प्राप्त होने वाले कच्चे माल की दूसरे उद्योगों को आवश्यकता होती है, वो आधारभूत उद्योग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड अर्थात भेल तथा steel authority of India limited अर्थात सेल आदि किस प्रकार के उद्योग हैं? भेल और सेल ये दोनों किस प्रकार के उद्योग हैं? तो ये दोनों ही उद्योग जो है वो सरकारी उद्योग है, गवर्नमेंट फैक्ट उद्योग हैं ये दोनों के दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर आता है कि टिस्को, बजाज ऑटो लिमिटेड, डाबर उद्योग आदि किस प्रकार के उद्योग हैं, है ना। ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि टिस्को किस कैटेगरी का उद्योग है, निजी क्षेत्र का है, सरकारी क्षेत्र का है, सहकारी क्षेत्र का है या प्राइवेट है। तो कई बार पेपर में इन चीजों के बड़े ही सरल क्वेश्चन भी हमारे लिए बड़े कठिन हो जाते हैं, बड़े सरल क्वेश्चन भी हमारे लिए बड़े कठिन हो जाते हैं, तो इसलिए इनको याद रखें, ये निजी क्षेत्र के उद्योग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त उद्योग कौन से होते हैं? वे उद्योग जो राज्य सरकार और निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रयास से चलाए जाते हैं, चलाए चलाए जाते हैं। जैसे कि ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है वो क्या है, एक संयुक्त उद्योग है जिसमें दो, एक तो कोई सरकारी भाग हो सकता है जैसे राज्य सरकार हो सकती है और आधा उसमें प्राइवेट होता है। तो इस प्रकार से आधा प्राइवेट और आधा गवर्नमेंट दोनों मिलकर जो उद्योग स्थापित करते हैं उसे संयुक्त उद्योग जो है वो कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत का एकमात्र कौन सा उद्योग है जो कच्चे माल की पूर्णतः आत्मनिर्भर है? यानी भारत का कौन सा उद्योग है जिसको रॉ मटेरियल के लिए किसी भी आयात पर जो है वो आश्रित नहीं रहना पड़ता है? तो एकमात्र उद्योग है जो है आपका सूती वस्त्र उद्योग। वस्त्र उद्योग के लिए भारत में पर्याप्त रूप से जो है वो क्या है, कच्चा माल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पहला सूती वस्त्र उद्योग कहां और कब स्थापित किया गया था? तो मुंबई में किया गया था अठारह सौ चौवन में, और वॉटसन।
पटसन शब्द था यहां पर, पटसन, पटसन, पटसन निर्मित सामान का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? पटसन निर्मित जो उद्योग है उसका सबसे बड़ा उत्पादक जो है वो भारत है। पहला पटसन उद्योग जो है वो कहां स्थापित किया गया था? तो काल सिसरा में अठारह के अंदर रखो, कोल शीर्ष, कोल रिश, रिशरा, रिशरा, कोल रिशरा के अंदर अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत का चीनी उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? तो चीनी उत्पादन में दूसरा स्थान है। और गुड़ व खांड श्री के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? गुड़ व खांड श्री के उत्पादन में भारत का जो है वो प्रथम स्थान है। लोहा और इस्पात उद्योग में लोहा अयस्क, कोकिन, कोल, चूना पत्थर का अनुपात लगभग कितना होता है? यानी लोहा बनाने के अंदर लोहा इस्पात उद्योग जो है उसमें इन तीनों चीजों की कितनी कितनी जो है वो रेशियो होती है? तो देखिएगा इनका जो रेशियो होता है वो होता है आपका चार अनुपात दो अनुपात एक। यानी इस्पात उद्योग के अंदर जो है वो लोहा अयस्क जो होते हैं वो चार भाग होता है, कोकिन का, कोकिन कोल का जो होता है, कोकिंग, कोकिंग कोल का जो होता है वो दो भाग होता है और चूना पत्थर एक भाग में होता है। वर्ष 2019 में 111 मिलियन टन इस्पात भी निर्मित कर, वर्ष 2019 में 111 मिलियन इस्पात निर्माण कर भारत विश्व में किस स्थान पर था? तो दूसरे स्थान पर था 2019 में। और भारत किस लोहे का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये क्वेश्चन मोस्ट है, भारत में स्पंज टाइप का लोहा होता है। कौन सा? स्पंज टाइप का लोहा। 2019 में प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति इस्पात की खपत कितनी रही थी भारत में? तो चौहत्तर पॉइंट तीन किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष, यानी एक वर्ष में एक व्यक्ति चौहत्तर पॉइंट तीन किलोग्राम लोहे का जो है वो क्या करता था, यूज करता था अपने विभिन्न कार्यों में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 2019 में विश्व में प्रति व्यक्ति औसत खपत कितनी रही थी? तो दो सौ उनतीस पॉइंट तीन किलोग्राम। विश्व के अंदर जो है वो एक वर्ष में एक व्यक्ति जो है वो दो सौ उनतीस पॉइंट तीन किलोग्राम जो है वो लोहे का उपयोग करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर क्या आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सार्वजनिक क्षेत्र में सभी उपक्रम अपना इस्पात किसके माध्यम से जो है वो यूज करते हैं या उप प्राप्त करते हैं? तो यह है steel authority of India SAIL के माध्यम से। सार्वजनिक उपक्रम में जो इस्पात है उसका सोर्स क्या है? Steel authority of India. इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चीन। चीन में सबसे ज्यादा होता है। भारत में एल्युमिनियम प्रबलन संयंत्र कहाँ स्थित है? तो ये ओडिशा के अंदर, पश्चिम बंगाल के अंदर, केरल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत के कुल सकल घरेलू उत्पादन में रसायन उद्योग का कितना योगदान है? तो मात्र तीन प्रतिशत ही योगदान है रसायन उद्योग का, केमिकल उद्योग का। भारत के टोटल जो सकल घरेलू उत्पादन है उसके अंदर तीन प्रतिशत योगदान जो है वो किसका है? इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर क्या आता है कि तीन मुख्य पोषक उर्वरक कौन कौन से हैं? तो यह है नाइट्रोजन, फास्फेट एंड पोटास। ठीक है, सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल क्या है? अगर सीमेंट उद्योग स्थापित करना चाहते हैं आप तो उसके लिए रॉ मटेरियल के रूप में आपको क्या चाहिए? तो इसके लिए आपको चूना चाहिए, चूना पत्थर, सिलिका और जिप्सम। भारत में पहला सीमेंट उद्योग कारखाना कहां स्थापित किया गया था? 1904 के अंदर चेन्नई में किया गया था। एंड भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स राजधानी किसे कहा जाता है? बेंगलुरु को भारत में इलेक्ट्रॉनिक राजधानी जो है वो कहा जाता है। नेक्स्ट चैप्टर आता है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा, यह भी टॉपिक डायरेक्ट तो अपने सिलेबस में नहीं है, लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर हम सड़क परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन, इन संचार के साधनों की चर्चा करेंगे, क्योंकि यही सब मिलकर जो है वो अर्थव्यवस्था की क्या है, जीवन रेखा होती है। अंतिम सात नंबर चैप्टर आपके सामने रख रहा हूं, देखिएगा और बताइएगा कि आपको कैसे लग रहे हैं क्वेश्चन। जितने क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, मेरी बुद्धि से, मेरी बुद्धि से जितने क्वेश्चन बन सकते हैं आप तक पहुंचाने का प्रयास मैं कर रहा हूं। फिर भी एक बार आप चाहें तो किसी भी चैप्टर के क्वेश्चनों को क्रॉस चेक कर सकते हैं, है ना। हालांकि मेरा प्रयास यही है कि कोई भी क्वेश्चन छूटे नहीं, फिर भी क्या है कि पता नहीं मेरी बुद्धि या मेरे आ, आंखों से कोई क्वेश्चन ओझल हो जाए तो एक आधा चैप्टर, जैसे रेंडमली कोई भी चैप्टर, जैसे कोई दूसरा, पांचवा, आठवां, कोई भी चैप्टर उठा के आप देख सकते हैं, फिर आपको और ज्यादा विश्वास होगा, आपको और ज्यादा जो है भरोसा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चैप्टर नंबर सात का पहला क्वेश्चन, 2020-21 तक भारत में सड़क जाल लगभग कितना किलोमीटर है? तो भारत में बासठ पॉइंट वन सिक्स लाख किलोमीटर जो है वो क्या है, सड़कों का जाल हो गया है। स्वर्णिम चतुर्भुज महाराज मार्ग में कौन कौन से स्थान शामिल है? तो दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई व दिल्ली। इस परियोजना यानी स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग परियोजना के प्रथम चरण में कौन कौन से स्थान शामिल है? तो प्रथम में इसमें उत्तर दक्षिण गलियारा जो कि श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, ठीक है। और परियोजना के द्वितीय चरण में कहां से कहां तक है? पूर्व से पश्चिम गलियारा जो कि सिलचर यानी असम का एक स्थान है, सिलचर से पोरबंदर गुजरात को जोड़ता है, यानी भारत को इस तरीके से ये जोड़ता है। ये बनता है स्वर्णिम चतुर्भुज, ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आप देखोगे कि पिछले 10 साल में भारत की जो सड़कें हैं ना, उनकी कायाकल्प हो चुकी है। यानी भारत की जो सड़कें हैं उसमें बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। सड़कों की जो गुण क्वालिटी है वो बहुत अच्छी हो गई है। भारत की जो सड़कें हैं वो बेहतरीन हो गई है। पिछले 10 सालों के अंदर सड़कों का विकास बहुत अच्छे तरीके से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराज, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराज मार्ग, महाराज क्यों लिखा है, महाराज मार्ग यानी राजमार्ग के बाद महाराज मार्ग किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अंदर जो है वो आता है, ठीक है। एनएचएआई जो है इसका क्या करती है, निर्माण करती है। आ, एक कमेंट आ रहा है कि पीडीएफ में बहुत सारी गलतियां हैं। अनिता दाइमा कह रही है, मेरी बहन शायद आपने सारी पीडीएफ को पढ़ा नहीं है। हाँ, ऐसा तो देखो हो सकता है कि कोई पांच दो चार गलतियां आ जाए, ठीक है, कोई टाइपिंग मिस्टेक रह जाती है। हालांकि बहुत ज्यादा चेक करता हूं मैं, लेकिन फिर भी कोई एक आधे चैप्टर में एक आधी गलती हो सकती है, तो उसके लिए तो मैं स्वीकार करता हूं, लेकिन बहुत ज्यादा गलती वाली बात नहीं है। इतनी ज्यादा गलती नहीं है कि आपको ऐसे समझ में नहीं आए। एक आधा रेंडमली कोई हो गया, कोई अक्षर टाइपिंग में आ, गलत हो गया तो वो एक अलग बात है, बाकी तो गलतियां नहीं है। फिर भी आपको लग रहा है कि गलतियां बहुत ज्यादा है तो आप ये कार्य कर सकते हैं कि जहां जहां आपको गलती लगे उस को अंडरलाइन करके या गोला करके उसका स्क्रीनशॉट लेके आप मुझे व्हाट्सएप पर भेजें और मैं उन गलतियों को वापस सही करूंगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रीय राजमार्ग किसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं? तो केंद्रीय लोक निर्माण अधिकार विभाग के, यानी सीपी, सीपीडब्ल्यूडी। एंड दिल्ली व अमृतसर के मध्य ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग किस नाम से जाना जाता है? एनएच वन के नाम से ये जो है वो जाना जाता है। राज्य राजमार्गों के रखरखाव का कार्य किसे सौंपा गया? राज्य के अंदर जो है पीडब्ल्यूडी, पब्लिक यानी सार्वजनिक निर्माण विभाग, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। किस योजना के तहत सड़कों के विकास को विशेष प्रोत्साहन मिला? प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत। और भारत की स्थल सीमाओं पर बनी सड़कों का रखरखाव कौन करता है? भारत की जो स्थल सीमा है, स्थल सीमा कौन सी है? जैसे ये इंडिया का जो मैप है, इसके मैप के चारों ओर ये जो सीमाएं हैं, इन सीमाओं पे जो सड़कें बनी हुई है, उन सड़कों को, यानी जो मिलिट्री रोड है, है ना, देश की सीमा पर जो सड़क बनी हुई है, उसकी रखरखाव का कार्य भारत सरकार प्राधिकरण के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत सरकार प्राधिकरण का निर्माण कब किया गया था? 1960 में। विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग कौन सी है? तो अटल टनल जो है वो विश्व का सबसे लंबा जो है वो राजमार्ग सुरंग है, जो कि 9.02 किलोमीटर है। अटल टनल के आपस, अटल टनल किसे आपस में जोड़ता है? किसे शब्द था यहां पर? इस प्रकार की कुछ गलतियां रह सकती है। किसे आपस में जोड़ता है? तो मनाली को लाहौल स्पीति, मनाली को लोहा लाहौल स्पीति से जोड़ता है। लाहौल स्पीति जो स्थान है उसको मनाली से जोड़ता है, क्योंकि ये रास्ता पहले जो है छह महीने तक बर्फ से ढका रहता था और यहाँ आवाजाही जो है नहीं हो पाती थी। बट अभी जो है वो ये सुरंग बनने के कारण यहाँ जो है वो 12 महीने तक यातायात किया जा सकता है। भारत में प्रथम रेलगाड़ी कहाँ से कहाँ चलाई गई थी? तो अठारह सौ तिरपन मुंबई और ठाणे के मध्य 34 किलोमीटर की। बड़ी लाइन किसे कहते हैं? जिस, जिस रेलवे लाइन में ये जो पटरियां होती है उसका जो गैप है वो 1676 मीटर का होता है, उसको बड़ी लाइन या नैरो गेज के नाम से इसको जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बड़ी लाइन की भारत में कुल लंबाई कितनी है? यानी जो नैरो गेज है उसकी लंबाई कितनी है? यह है तिरसठ हजार नौ सौ पचास किलोमीटर की। मीटर लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? ये एक मीटर की होती है मीटर लाइन, यानी पटरियों की चौड़ाई एक मीटर होती है और मीटर गेज 2402 किलोमीटर है। और सबसे छोटी लाइन जो होती है वो होती है आपकी 0.762 से लेकर 0.6110 मीटर की चौड़ाई पर, और इसकी जो लंबाई है वो मात्र 1604 किलोमीटर ही है। भारत में रेलवे के कुल कितनी लंबाई है? तो सड़सठ हजार नौ सौ छप्पन किलोमीटर टोटल जो है वो इसकी क्या है, भारत में रेलवे का जाल फैला हुआ है। पाइपलाइन परिवहन का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? पाइपलाइन क्या होता है, जैसे यहां पर कोई फैक्ट्री है और यहां पर कोई गैस प्लांट है, यानी मान लीजिए यहां पर जो है वो एलपीजी, एलपीजी बनता है और इस गैस प्लांट को क्या, गैस इस उद्योग को क्या चाहिए, गैस, तो यहां से लेकर यहां तक एक पाइपलाइन बिछा दी जाती है और इस पाइप से क्या होती है, यहां से गैस संचार होता है, है ना, तो इसे कहते हैं पाइपलाइन परिवहन। तो कच्चे तेल, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस आदि के परिवहन के लिए पाइपलाइन परिवहन जो है वो यूज किया जाता है। भारत में पाइपलाइन परिवहन को कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में इसको जो है वो बांटा गया है, ठीक है। यहां पर लिखे हुए भी ये तीनों भाग आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में, भारत में पाइपलाइन जो परिवहन है उसकी टोटल लंबाई जो है वो 18,500 किलोमीटर हो गई है, जो पहले कितनी थी, 1700 किलोमीटर थी। भारत में जल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? जल मार्ग है 14,500 किलोमीटर, यानी 14,500 किलोमीटर के जल मार्ग जो है वो भारत में है जल यातायात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नौगम्य, नौगम्य जल मार्ग संख्या एक, यानी जो पानी के अंदर जल मार्ग संख्या एक है वो कहां से कहां तक फैला हुआ है। जैसे हम सड़क को क्या कहते हैं, एनएच कहते हैं, नेशनल हाईवे, हाईवे कहते हैं ना, नेशनल हाईवे संख्या एक, चार, पांच। इसी प्रकार जल मार्ग में भी जो है वो संख्या है, जैसे इसको क्या कहते हैं, नौगम्य जल मार्ग संख्या एक। ये कहां से कहां तक है? हल्दिया से लेकर हल्दिया तथा इलाहाबाद के मध्य गंगा जल मार्ग जो कि 1620 किलोमीटर लंबा है। नौगम्य जल मार्ग दो जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, ये क्वेश्चन मोस्ट है भैया, देख लेना आप। ये दूसरा जो है वो जल मार्ग संख्या टू जो है वो सदिया व धुबरी के मध्य नौ सौ।
आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबा है, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है। ये गंगा नदी पर 1620 किलोमीटर का बना हुआ है, हल्दिया से इलाहाबाद तक। और नौगम्य जल मार्ग संख्या तीन जो है वो केरल में पश्चिम तटीय नहर है ये, जो कि कोठालपुरम से कोल्लम तक है और उद्योग मंडल तथा चंपकारा नहरों के द्वारा 205 किलोमीटर लंबा है ये। राष्ट्रीय जल मार्ग चार जो है वो कहां से कहां तक है? तो ये कांकीनाडा और पुदुचेरी नहर स्ट्रेच के साथ साथ गोदावरी तथा कृष्णा नदी के विशेष विस्तार है 1070 किलोमीटर का, अठहत्तर किलोमीटर का, सॉरी 1078। राष्ट्रीय जल मार्ग संख्या पांच जो है वो कहां से कहां तक फैला हुआ है? ये मताई नदी, महानदी के डेल्टा चैनल, ब्राह्मणी नदी और पूर्वी तटीय नहरों के, कैसे बताइए, नहरों के साथ साथ ब्राह्मणी नदी का विशेष विस्तार है 588 किलोमीटर में। यानी आपसे क्या पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय जल मार्ग संख्या पांच की कितनी लंबाई है, चार की कितनी लंबाई है, तीन की कितनी लंबाई है और ये कहां से लेकर कहां तक फैले हुए हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे जो है वो पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कितना प्रतिशत व्यापार समुद्री पतनों द्वारा किया जाता है? 95 प्रतिशत। यानी भारत में जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो कारोबार है उसका पिचानवे प्रतिशत जो है वो किससे किया जाता है? जल मार्ग से किया जाता है, यानी बंदरगाहों से किया जाता है। पतन यानी बंदरगाह। भारत में समुद्री तटरेखा कितना किलोमीटर लंबी है? 7516.6 किलोमीटर लंबी है ये। और भारत के समुद्र तट रेखा पर कितने प्रमुख बंदरगाह है? तो 12। भारत के समुद्र तट रेखा पर कितने मध्यम और छोटे बंदरगाह है? तो 200। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात प्रथम कौन सा बंदरगाह था? कांडला। और कौन सा पतन देश विभाजन के बाद पाकिस्तान में शामिल हो गया? कराची। और कांडला पतन को किस नाम से जाना जाता है? दीनदयाल पतन। ये क्वेश्चन भी मोस्ट है। मुंबई पतन के सामने कौन सा पतन स्थापित किया गया है? जवाहरलाल नेहरू। देखिए मुंबई पतन जो बहुत ज्यादा व्यस्त रहता था, है ना, बहुत ज्यादा व्यस्त रहता था और बहुत ज्यादा व्यस्त रहने के कारण इसके सहयोग के लिए एक और छोटा पतन स्थापित किया गया जिसका नाम क्या है? जवाहरलाल नेहरू पतन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर। लोहा एस के निर्माण के लिए प्रमुख पतन कौन सा है? लोहा, याद रखना बहुत प्यारा क्वेश्चन है। लोहे के निर्यात के लिए मारमोगावा, मार्मा गोवा, सॉरी मार्मा गोवा पतन। क्वेश्चन पूछा जाएगा, मार्मा गोवा पतन का संबंध किससे है? लोहा एस के निर्यात से है। कर्नाटक में कौन सा प्रमुख पतन स्थित है? तो न्यू मैंगलोर। भारत के सुदूर पश्चिम में कौन सा पतन है? कोची पतन है। ये बंदरगाह है, पतन कहते हैं इनको, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तमिलनाडु के दक्षिण पूर्व पर कौन सा पदार्थ, कौन सा पतन है? ये गलती हो गई, देखो पदार्थ लिखा गया है यहाँ पर। इस प्रकार की गलती क्या है, कभी-कभी आंखों से ओझल हो जाती है, है ना, तो इसके लिए खेद प्रकट करते हैं भैया। तुतिकोरन, तुतिकोरन पतन। भारत का प्राचीनतम कृत्रिम पतन कौन सा है? कृत्रिम, कृत्रिम भारत का प्राचीनतम प्रथम, प्रथम शब्द लिखा गया जो कि गलत है। यहाँ पर क्या होता? पतन शब्द होता, कृत्रिम पतन। ऐसी गलतियों के लिए खेद प्रकट कर देते हैं। चेन्नई है ये, कौन सा है? चेन्नई। नेक्स्ट देखिएगा, ओडिशा में कौन सा पतन स्थित है? पारादीप पतन। और वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में। और भारतीय व विदेशी सभी फिल्मों को प्रमाणित करने का अधिकार किसे है? केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड को है। तो ये हो गया आज आपका NCERT class six to ten full liner question पूर्ण हो चुके हैं आपके। और कल से हम सिक्स टू टेन के पॉलिटी के क्वेश्चनों की जो है शुरुआत करेंगे। तो बताइए ये जो क्वेश्चन है वो आपको कैसे लगे? अगर आप हाथ से लिख रहे हैं तो तो बहुत अच्छी बात है, बट आपने हाथ से नहीं लिखे हैं और आप सोच रहे हैं कि पीडीएफ से निकल, पीडीएफ का प्रिंट निकालेंगे, तो कल आपको इसका कंप्लीट पीडीएफ जो है वो हमारे इसी परिवार में जो है वो मिल जाएगा, जिसका आप जो है क्या कर सकते हो, प्रिंट निकलवा सकते हो, अगर आप प्रिंट निकलवाना चाहते हो तो। बाकी हाथ से लिखोगे तो वो सबसे ज्यादा बेनिफिट रहेगा, क्योंकि हाथ से लिखोगे तो याद ज्यादा होगा। अब हम एक तो क्लास सिक्स टू टेन पॉलिटी करेंगे और बाकी क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। आज लगभग तीन से चार दिन हो गए हमारा जो टेस्ट है वो नहीं हो रहा है, तो कल से हम ज्योग्राफी पॉलिटी का यानी सॉरी पॉलिटी की क्लास के वन लाइनर क्वेश्चन और SST के, evs के, टीचिंग मेथड के प्लस सीडीपी के, ये टेस्ट जो है वो आपके कल से स्मार्ट बोर्ड की क्लासों पर ही होंगे दिन में।
और रात को 9 से लेकर 10 बजे तक जो होंगे वो क्या होंगे, पॉलिटी के वन लाइनर क्वेश्चन होंगे। आप चाहोगे तो पॉलिटी मैं एनसीईआरटी से करवा दूंगा और वैसे पॉलिटी के क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा SST की क्लास में, वो मैं आपको SST में करवा दूंगा। तो पॉलिटी और इन सबके क्वेश्चन हो जाएंगे। अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये आएगा कि क्या एनसीईआरटी और आरबीएसई पुस्तक, जैसे हमारा राजस्थान पुस्तक हमने पढ़ी है राजस्थान जीके के लिए, और एनसीईआरटी की पुस्तकें हमने पढ़ी है इंडियन हिस्ट्री, इंडियन ज्योग्राफी के लिए, तो आपके मन में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंफ्यूजन भी है, मन विचलित हो जाता है कभी-कभी कि क्या ये इतना पढ़कर सफलता प्राप्त हो सकती है क्या, या फिर कोई गाइड लेके पढ़ें उसको, या केवल इतना पढ़ लें कि हम एनसीईआरटी पढ़ लें 6 से 10 तक सभी के सभी। तो ये छोटा सा जो कंफ्यूजन है इसके लिए यही रहेगा। मैं अपने अनुभव से बता रहा हूं, लास्ट टाइम जब हमने एनसीईआरटी, लास्ट टाइम तो आरबीएसई लागू था 2021 में, तब हमने आरबीएसई के अंदर जो पढ़ा था उससे ऑलमोस्ट जो है वो आपके जो 60 क्वेश्चन आते हैं उसमें से 10 क्वेश्चन तो आते हैं SST के टीचिंग मेथड के, और 50 क्वेश्चन आते हैं, तो 50 में से 40 क्वेश्चन आपको यहीं से मिल जाएंगे आसानी से। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप कोई गाइड पढ़े ना, लेकिन आप मान लो आज से तैयारी कर रहा, कोई बच्चा ऐसा भी है कि इतने दिन उसको समय नहीं मिला, वो सोच रहा है कि मैं अगर आज से सोच लूं कि मुझे थर्ड ग्रेड अध्यापक बनने के लिए रीट की पात्रता लेनी है, तो आप अगर आज से भी सोचते हो और आज से ये जो वन लाइनर क्वेश्चन है, क्योंकि डिटेल पढ़ने का तो आपके पास समय नहीं होगा आज से अगर आप तैयारी करोगे तो, तो अगर आप वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ लेते हो, हमारा राजस्थान 6 से 10 and history six to eight, geography six to ten और polity six to ten, plus CDP के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हो, हिंदी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हो, यानी अगर आप CTET के सारे पेपर और रीट के सारे पेपर, REET 2011 से 21 तक के सारे पेपर और CTET के सारे पेपर भी कर लेते हो, तो ये मान के चलिए कि आप आसानी से 100 नंबर तक पहुंच जाओगे। तो बस अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब लोग आए, अपना कीमती समय दिया, इसके लिए। मिलते हैं एक और सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहे, पढ़ते रहे और मुस्कुराते रहे। धन्यवाद, thank you.